स्वागत है आप सभी लोगों का और इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं comprehensive environmental pollution index. Short में इसको Pollution Index score भी कहा जाता है। कई सारे जगह आप देख लोगे पेपर या न्यूज़ में तो ऐसा लिखा रहेगा। आज हम इसको डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि कई सारे वीडियो में मैं जब डिस्कस कर रहा था तो इसका जिक्र आ गया था, तो सोचा कि थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, आपको एक ब्रीफ आइडिया हो जाएगी। छोटी सी वीडियो है, हम डिस्कस करेंगे इसका इंट्रोडक्शन, बेसिकली ये होता क्या है, कौन इसको इशू करता है, लास्ट में डिस्कस करेंगे ऑब्जेक्टिव इसका, क्यों इशू किया जाता है, इसका पर्पज क्या है, और MCQ भी डिस्कस करेंगे जो आज के हमारे लेक्चर पे बेस्ड होंगे। इन्वायरमेंटल से रिलेटेड इससे पहले भी मैंने दो वीडियो बनाए हुए हैं, अगर आप चाहो तो देख सकते हैं। एक तो है सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के ऊपर, इनके फंक्शनिंग के ऊपर, और दूसरी वीडियो है ये काफ़ी कंट्रोवर्शियल ड्राफ्ट था गवर्नमेंट का जिसको मैंने डिस्कस किया हुआ है, एनवायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट बिल 2020, तो आप इसको भी देख सकते हैं। अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो ये मेरा Telegram चैनल है, यहाँ पे आप मुझसे ज्वाइन हो सकते हैं। ये ग्रुप है जहाँ पे आप अपने क्वेश्चन डिस्कस कर सकते हैं। बाकी आप मुझे Instagram, Facebook और Twitter पे भी फॉलो कर सकते हैं। चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं।
Educating today for better tomorrow.
तो सबसे पहले बात करते हैं इंट्रोडक्शन की कि comprehensive environmental pollution index issue कौन करता है। तो बेसिकली इसको इशू करता है central pollution control board. Central pollution control board इसको 2009-10 से स्टार्ट किया था, तब से ये इशू हो रहा है। बेसिकली ये कैटेगराइज करते हैं इंडस्ट्री को कि कौन सी इंडस्ट्री कितना ज़्यादा पोल्यूशन प्रोड्यूस कर रही है, उसके बेसिस पे उसको बेसिकली क्या क्या प्रिकॉशंस लेने हैं, किस एरिया में उसको परमिशन देना है, ये सारी चीज़ें तय की जाती हैं। अब क्या क्या चीज़ें मेजरली यहाँ पे देखा जाता है, ऐसा नहीं कि इसके अलावा कुछ और नहीं देखा जाता, बट ये मेजर पोर्शन है जिसको ध्यान में रखा जाता है जब comprehensive environmental pollution index issue किया जाता है। सबसे पहले कि वो इंडस्ट्री बेसिकली कितना एयर पोल्यूट कर रही है, वाटर पोल्यूशन उससे कितना हो रहा है, और जो हैजार्डस वेस्ट है वहाँ से जो जनरेट हो रहे हैं वो कितना हो रहे हैं, बाकी जो लोकल रिसोर्सेज हैं वहाँ पे जैसे वाटर है वो कितना कंज्यूम हो रहा है, इस टाइप की चीज़ें देखा जाता है और उसके बेसिस पे इंडस्ट्री को कैटेगराइज किया जाता है, स्कोर दिया जाता है। और ऐसा नहीं कि ये बस सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के रिकमेंडेशन पे हो जाता है, यहाँ पे कई सारी चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं, जैसे सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड इसको देखता है, बाकी यहाँ पे रिकमेंडेशन भी होती हैं, मतलब इनके भी ऑफिसर यहाँ पे इन्वॉल्व होते हैं, जिसे हम कहते हैं स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड। इसके अलावा ministry of environment forest and climate change के लोग भी होते हैं। तो एक पूरा ब्रेन स्टॉर्मिंग करके ये इंडेक्स तैयार किया जाता है। और पर्पज क्या होता है इस इंडेक्स का? इस इंडेक्स का बेसिक पर्पज यही होता है कि इंडस्ट्री का हम पोल्यूशन इंडेक्स चेक करें कि कौन सी इंडस्ट्री कितना पोल्यूशन कर रही है, उसके बेसिस पे हम ये तय करें कि इस पर्टिकुलर इंडस्ट्री को कौन से एरिया में लगाना है। जैसे अगर आप रेड जोन की इंडस्ट्री को ढूंढ रहे हो तो उसके लिए आपको बहुत सारे क्लियरेंस की सर्टिफिकेट की ज़रूरत होगी। व्हाइट इंडस्ट्री में आप काम करना चाह रहे हो तो बिल्कुल क्लियरेंस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप उसको कहीं भी ऑपरेट कर सकते हो।
इन शॉर्ट जो हाईली पोल्यूशिंग है उनको ये देखा जाता है कि टाउन एरिया में ना हो या फिर जहाँ पे लोग रह रहे हों या फिर वो ऐसे एरिया में ना लग जाए जहाँ पे वाटर पोल्यूशन बहुत ज़्यादा होने लगे, वहाँ के एयर पोल्यूशन से प्रॉब्लम क्रिएट हो जाए। तो ये सारी चीज़ें ध्यान रखी जाती हैं बेसिकली जब इंडस्ट्री के लिए परमिशन किया जाता है। तो अब क्या-क्या कैटेगरी में डिवाइड किया गया है ये देख लेते हैं। तो मेनली फोर कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। किसके बेसिस पे? बेसिकली यहाँ पे एक स्केल बनाई गई है जीरो से हंड्रेड की। ध्यान रखना ये Pollution Index score है, मतलब जो ज़्यादा पोल्यूशन देगा उसको ज़्यादा नंबर मिलेगा, जो कम पोल्यूशन देगा उसको कम नंबर्स मिलेंगे। जैसे पहला जो स्कोर है वो सिक्सटी से ऊपर का है, सिक्सटी या इससे ऊपर की जो इंडस्ट्री होती है उन्हें हम रखते हैं रेड जोन में। यहाँ पे जो टोटल सेक्टर आता है वो होता है सिक्सटी इंडस्ट्रियल सेक्टर्स होते हैं। आगे मैं आपको सेक्टर्स भी दिखा दूंगा कि रेड सेक्टर्स में कौन-कौन से आते हैं। उसी तरीके से सेकंड जो है वो है ऑरेंज सेक्टर का, इसका स्कोर रखा गया है इक्यावन से लेके उनसठ का। यहाँ पे टोटल जो सेक्टर्स इंडस्ट्रियल सेक्टर हैं that is eighty three। और ग्रीन की अगर हम बात करें तो इसका पोल्यूटिंग, पोल्यूटिंग इंडेक्स है इक्यावन से लेके चालीस। टोटल जो सेक्टर यहाँ पे इन्वॉल्व है या टोटल इंडस्ट्रियल सेक्टर जो यहाँ पे इन्वॉल्व है that is sixty three। और सबसे लिस्ट पोल्यूटिंग इंडस्ट्री है that is white. एक हम यहाँ पे कैटेगरी रखते हैं व्हाइट की, ये होता है अप टू ट्वेंटी, मतलब जीरो से लेके ट्वेंटी का इनका पोल्यूशन इंडेक्स होता है, जिनके लिए बहुत ज़्यादा क्लियरेंस आपको नहीं चाहिए होता है। बट पर्टिकुलर अगर आप इसमें अपना स्टार्टअप कर रहे हो तो आपको इजीली परमिशन मिल जाता है और कहीं पे भी मिल जाता है जनरली। इसमें जो टोटल सेक्टर्स हैं that is thirty six. एक चीज़ और आपको ध्यान रखना है कि जो जिनका पोल्यूशन इंडेक्स सेवेंटी से ऊपर है उनको क्रिटिकल की श्रेणी में रखा जाता है, मतलब ये कहा जाता है ये बहुत ज़्यादा पोल्यूट कर रहे हैं, वहाँ पे एक्स्ट्रा पोल्यूशन, एक्स्ट्रा प्रिकॉशन की रिक्वायरमेंट होती है। अब उस सारे डिटेल में हम लोग नहीं जाते हैं। हालांकि ये काफ़ी पहले से इशू किया जा रहा है, टू थाउजेंड नाइन टेन मैंने आपको दिखाया तब से इशू हो रहा है ये, बट ये रिवाइज होता रहता है। जैसे अभी टू थाउजेंड सिक्सटीन में रिवाइज हुआ, according to the situation, according to the scenario, इसमें कुछ चीज़ें ऐड सब्सट्रैक्ट किया जाता रहता है कि किस तरीके से इसको इवेल्युएट किया जाएगा और कौन-कौन सी चीज़ें ध्यान में रखी जाएंगी, एक्सपर्ट पैनल कैसे बनाया जाएगा, किसका किसका सजेशन लिया जाएगा, ये सारी चीज़ें टाइम टू टाइम ऐड होती रहती हैं। ये बेसिकली एक सिंबॉलिक फिगर है, आप देख सकते हो ये वाइट, रेड, ऑरेंज, ग्रीन, ये सारे सेक्टर्स हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि वो कौन-कौन से सेक्टर्स हैं बेसिकली इंडस्ट्रियल सेक्टर्स जिनको रेड, ग्रीन, ऑरेंज, व्हाइट में रखा गया है। तो पहली जो आपको लिस्ट दिख रही है ये है रेड कैटेगरी की इंडस्ट्री की। ये क्वेश्चन भी मैंने कुछ दिन पहले पोस्ट किया था कि जो ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरिंग है वो कौन से सेक्टर्स में आती है। तो यहाँ पे आप देख लीजिए ये सारे सेक्टर्स हैं रेड जोन में आते हैं जिनका पोल्यूशन इंडेक्स सिक्सटी या सिक्सटी से ज़्यादा है। यहाँ पे आपको ऑरेंज के दिख रहे होंगे जिनका पोल्यूशन इंडेक्स बेसिकली सिक्सटी से कम है बट फोर्टी से फोर्टी वन से लेके सिक्सटी, फिफ्टी नाइन तक है।
नेक्स्ट जो आपका है ग्रीन है, ग्रीन आपको पता ही है 21 से लेके 40 तक है इनका इंडेक्स। यहाँ पे आप देख सकते हो कौन कौन से सेक्टर्स आते हैं। और ये व्हाइट वाला है, ये आप कहीं पे भी ओपन कर सकते हो, इसके लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती नहीं है, इनका पोल्यूशन इंडेक्स बहुत ही कम होता है, या फिर इनको सिंपली कहा जाता है कि ये नॉन पॉल्यूटिंग सेक्टर्स हैं। अब यहाँ पे कुछ सिंपल से क्वेश्चंस हैं आज के वीडियो के ऊपर हमारे। पहला जो है organisation that issue the comprehensive environmental pollution index कौन होता है? सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड। ये है एनजीटी। एनजीटी तो ऐसा करता नहीं इशू कुछ, आ, central state pollution control board भी नहीं करता है, और ministry of environment forest and climate change भी नहीं करता है। तो यहाँ पे ऑप्शन है आपका A. According to the CEPI, इसको शॉर्ट में मैंने पहले बताया आपको, कभी-कभी पीआई भी लिखा रहता है। कैटेगरी कितने कैटेगरी में डिवाइड किया गया इंडस्ट्री को? फोर कैटेगरी में डिवाइड किया गया है ना, red, orange, green and white. Pollution index score for the green industry, green industry के लिए कितना होता है? दैट इज 21 टू 40। बहुत ही simple. This is the end of this video. Thank you so much for watching this. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best, good luck.